नमस्ते दोस्तों, happy learning to all of you. अब हम हमारा डिस्कशन चैप्टर 3 लेक्चर 6 में थोड़ा लेके जा रहे हैं towards what are the various different kinds of yield और YTM क्या कैलकुलेट करना होता है और कैसे हम डिफरेंट YTM को कंपेयर करते हैं। ये पूरा टॉपिक है जिसको मैं दो वीडियोस में डिस्ट्रीब्यूट करने वाला हूं। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं, the topics are already written on your screen, YTM of an annual pay bond, semi annual pay bond, annual yield क्या होती है, comparing YTM of various periods और एडजस्टिंग यील्ड्स फॉर पीरियोडिसिटी। तो पहले हम बेसिक पार्ट से शुरू करते हैं जो वैसे तो आप काफी बार कर चुके हैं, बट सपोज हमें दे रखा है। Again let me remind you my basic objective of putting this through the screen and not boards is कि हम सम्स भी सीधा-सीधा देख पाए और आप तुरंत ही कैलकुलेटर यूजेज देख पाए और समझ पाए। सपोज हमें दे रखा है कि एक बॉन्ड का प्राइस है 1045, दिस इज प्राइस, ठीक है, number of years to maturity है 5, कूपन है हमारा 10% और फेस वैल्यू है हमारा 1000। अब हमें इस annual pay bond का YTM ढूंढना है। क्या annual pay bond का YTM ढूंढना है? तो how do we calculate the YTM of this annual pay bond? अगर हम सिंपली देखें, वही थर्ड रो में आ जाना है और हमें वही चार चीजें देखनी है, पांच चीजें, चार इनपुट और एक आउटपुट आएगा। तो सबसे पहले हम लोग प्राइस मतलब प्रेजेंट वैल्यू, तो 1045 नेगेटिव हम पीवी में डाल देंगे, 5n पॉजिटिव हम डाल देंगे, 1000 का 10% 100 हमारा पीएमटी हो जाएगा और 1000 एफवी हो जाएगा। अगेन बोल रहा हूं, बहुत केयरफुली ध्यान में रखना कि पीएमटी एफवी यहाँ पे पॉजिटिव एंड पे है और 1045 आज 0 ईयर पे हमारा आउटफ्लो होगा तो वो नेगेटिव आएगा। जब हम कंप्यूट आई बाय वाई करेंगे तो आपका आई बाय वाई आ रहा है 8.84765। This is your yield till maturity for annual pay 5 year bond. अति सिंपल है ये तो, आई थिंक हमने पहले ही समझ लिया था, लेकिन अब थोड़ा सा ट्विस्ट लाते हैं। सपोज इसी की ही प्राइस है डॉलर वन थाउजेंड फोर्टी फाइव, लेकिन ये अब सेमी एनुअल बन गया है। Semi annual, number of years to maturity अभी भी 5 है, कूपन अभी भी 10% है, फेस वैल्यू अभी भी 1000 है, लेकिन अब हम लोगों को क्या करना है, अब हम लोगों को एनुअल पे जो है वो क्या बन गया हमारा, सेमी एनुअल पे बन गया है। तो अगर ये सेमी एनुअल पे बना है तो now what we will do is हम लोग थोड़ा सा चेंज करेंगे। कूपन 10% तो एनुअल पे है लेकिन सेमी एनुअल ही हो रहा है, तो 1000 का 10 टका, 100 का आधा, 50 को हम डालेंगे पीएमटी में। एफई हमारा 1000 ही है, पीवी हमारा सेम है 1045, एन में हम डाल देंगे 10 इंस्टेड ऑफ 5 और कंप्यूट करेंगे आई बाय वाई। तो अब देखो चेंज होके आ रहा है 4.43316। लेकिन जब हम कोट करेंगे तो इसको नॉर्मल टर्म्स में ही करेंगे, तो ये तो सेमी एनुअल का है, तो कोटेड क्या होगा 4.3116 इंटू 2, that will be आपका आ जाएगा 8.86633। तो क्या आपने नोट किया इसका और इसका थोड़ा सा अलग आया, भले प्राइस सेम है, क्यों ऐसा? बिकॉज ये सेमी एनुअल था, ये, अ, एनुअल था, ये सेमी एनुअल है। यहाँ पे हमने एन को कितना डाला था 10, उसके बेस पे आया था 4.43, लेकिन इसको हमें एनुअल में कोट करना है तो हम क्या करेंगे, हम कर देंगे 4.43316 इंटू 2, मतलब 8.8663। तो this is how we calculate the YTM of annual pay and semi annual. मतलब हम कन्वेंशन बहुत इजी रख रहे हैं। सपोज इसी को ही हमें क्वार्टरली पेमेंट वाले को करना होता तो अगेन हम प्राइस रख रहे हैं $1045, लेकिन ये क्वार्टरली है अभी। तो अब मेरा एन जो है, जो हमको कैल्सी में डालना है वो क्या हो जाएगा, एन में मैं कर दूंगा 5 इंटू 4 मतलब 20, पीवी हमारा सेम रहेगा, पीएमटी अब हमारा हो जाएगा 25, क्योंकि 10% एनुअली मिल रहा है तो 1000 का 10% 100, तो 25। फ्यूचर वैल्यू हमारा 1000 ही रहेगा, ठीक है। जब हम करेंगे कंप्यूट आई बाय वाई तो हमारा आ रहा है 2.2189। अब ये तो क्वार्टरली है, इसको एनुअल टर्म्स में कन्वर्ट करना है तो 3 महीने को 12 महीने में कन्वर्ट करना है तो हम क्या करेंगे, इंटू 4 करेंगे तो हमारा आ जाएगा 8.87578। तो देखो ये उससे भी थोड़ा और ज्यादा आया है क्योंकि अगेन ये क्वार्टरली है। अब इसको मंथली बेसिस पे करोगे तो आप क्या कर दोगे, 5 इयर्स इंटू 12 60 कर दोगे, और जो कूपन है वो आप 100 डिवाइडेड बाई 12 8.33 कर दोगे। I hope you got this base, ठीक है, which is again very very simple. एक और चीज हम देखने वाले हैं कि बेसिकली ये तो हमने देखा कि YTM हमें कैसे कैलकुलेट करना है ऑफ डिफरेंट पार्ट। अब हमें ये देखना है कि एनुअल यील्ड हमारा क्या होगा, एनुअल यील्ड हमारा क्या होगा वेरियस डिफरेंट पार्ट का। सपोज हमारा YTM है twelve percentage. तो हमारा अगर सपोज सेमी एनुअल बॉन्ड है, क्वार्टरली है, मंथली है और एनुअली है, तो हमारी एनुअल यील्ड क्या होगी? तो इसमें तो हम लोगों को इफेक्टिव यील्ड जो आपने देखा होगा, इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट जो आपने देखा होगा, वही सेम यूज करना है जो हमने क्वांट्स में पढ़ा था, effective rate of interest, which is nothing but one plus Y T M upon जो हमारे नंबर ऑफ पीरियड्स है जिसके बारे में हम देख रहे हैं, जो कितनी बार, कितनी बार कंपाउंड हो रहा है, नंबर ऑफ कंपाउंडिंग, ठीक है, और रेस टू अगेन हम नंबर ऑफ कंपाउंडिंग करके माइनस वन कर देंगे। तो एनुअल में तो कोई लफड़ा ही नहीं है, ठीक है, ये आपका सेम ही हो जाएगा बेस आपका, ठीक है। यहाँ पे आप चाहें अगर YTM परसेंटेज टर्म्स में है तो इधर हंड्रेड रखेंगे, अगर परसेंटेज टर्म्स में नहीं है तो पॉइंट टर्म्स में है तो हंड्रेड हटा देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, ट्वेल्व परसेंट का ट्वेल्व परसेंट ही हो जाएगा। सेमी एनुअल में आप क्या करेंगे, one plus six by hundred into two raise to two minus one into hundred. कोई फॉर्मूला देख के करेगा ओ इतना फटाफट क्या कर दिया, बहुत सिंपल किया है हमने, one plus twelve by hundred into two, क्योंकि बारह टका तो हमारा एनुअली है, तो छह महीने का कितना होगा, छह टका, तो हम करेंगे वन पॉइंट जीरो सिक्स और वन पॉइंट जीरो सिक्स को मतलब सेमी एनुअल को अगर एनुअल करना है तो रेस टू टू होगा क्योंकि दो बार कंपाउंड होगा, तो into one point zero six minus one into hundred, तो that will become how much, twelve point thirty six. मतलब कहने को बारह टका कोटेड है, लेकिन एक्चुअली हमें कितना मिल रहा है, बारह पॉइंट छत्तीस परसेंट मिल रहा है एनुअली। सिमिलरली क्वार्टरली होगा तो क्या करेंगे, one plus twelve by hundred into four whole raise to four minus one into hundred. बारह टका एनुअली था तो साल में चार क्वार्टर होते हैं, तो एक क्वार्टर का थ्री परसेंट हो गया, तो हम करेंगे one point zero three raise to four, ये आ जाएगा one point one two five five one minus one into hundred, तो ये आ जाएगा twelve point five five percentage. और अगर मंथली करना है तो हो जाएगा one plus twelve upon hundred into twelve, ठीक है, क्योंकि एक साल में बारह बार होगा, raise to twelve minus one into hundred, तो इसको हम करेंगे one point zero one y raise to x. Y raise to x मतलब आपका जो नंबर है उसको आपको कितना रेस टू करना है, तो हमें रेस टू ट्वेल्व करना है, तो मैंने वाई रेस टू एक्स दबा के ट्वेल्व दबाया तो आपको स्क्रीन पे दिखेगा one point one two six eight. ये क्या बता रहा है, आपका एक रुपए one point one two six eight हो गया, माइनस वन इंटू हंड्रेड करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा twelve point six eight percentage, twelve point five five percentage, twelve point three six percentage and twelve percentage. तो ये आपका क्या हो गया, YTM को हमें एनुअल यील्ड में YTM को हमें एनुअल यील्ड में किस तरीके से करना है। याद रखिएगा ये 100 हम तभी यूज करेंगे जब मैं इधर एब्सोल्यूट टर्म्स में ले रहा हूं। अगर मैं इसको 0.12 लेता तो इधर 100 हट जाता, ठीक है, वो आपको ध्यान में रखना है। और एक लास्ट पार्ट और आता है इस वीडियो का, which is what, which is adjusting for periodicity. अभी ये क्या होता है, सपोज आपको दे रखा है कि एक semi annual bond, semi annual bond का YTM है 6%। हमें इसको कंपेयर करना है कि अगर कोई एनुअल बॉन्ड होता तो उसकी YTM कितनी होगी जो कि दोनों को सिमिलर कंपेरेबल करे, और अगर कोई क्वार्टरली पेमेंट वाला होता कूपन का तो उसकी कितनी होती जिसको सिमिलर रखे। तो देखने पे खतरनाक लग रहा है लेकिन है बहुत सिंपल। सपोज कोई ईयरली कूपन वाला बॉन्ड होता तो हम क्या करते उसको 1.03 रेस टू 2 माइनस 1, ठीक है, इंटू 100। ये क्या किया मैंने, 6% सेमी एनुअल है तो हमने क्या किया, ये 6% अगर सेमी एनुअल है मतलब YTM जब भी बोला हुआ हो तो वो पर एनम ही टर्म्स में होगा, पर सेमी एनुअल है मतलब मैंने उसको डिवाइड बाई 2 किया होगा, क्योंकि अगर आप देखोगे ऊपर तो हमने यहाँ पे यही किया था कि सेमी एनुअल का 4.43 आया है तो इंटू 2 करेंगे तब हमारा YTM आएगा। क्वार्टरली का 2.2189 आया है तो इंटू 4 करेंगे तो हमारा YTM आएगा, करेक्ट। और अगर हम लोग यहाँ पे सेमी एनुअल YTM 6% है मतलब जो भी रेट आई होगी उसको इंटू 2 किया होगा तो 6% आया होगा, तो एक्चुअली तो 3% हुआ होगा, तो 1.03 का स्क्वायर माइनस 1 इंटू 100, ये कितना बनेगा 1.0636, if I am not wrong, यही होना नहीं, 1.03 इंटू 1.03 चेक कर लेते हैं, 1.0609, करेक्ट, 1.0609। तो हमारा अगर annual pay bond होगा तो उसका कंपेरेबल यील्ड होगा 6.09, क्योंकि एनुअल वाले को तो हमें एक से ही मल्टीप्लाई करना है। समझे क्या बोलना चाह रहा हूं? वापस, सेमी एनुअल का YTM 6% है तो अगर कोई एनुअल वाला बॉन्ड हो तो उसकी कितनी YTM होनी चाहिए कि ये सेमी एनुअल वाले से कंपेयर हो सके। फिर से अगर सेमी एनुअल की YTM 6% है तो एनुअल वाले की क्या कोटेड YTM होनी चाहिए कि इस वाले से कंपेरेबल हो। तो ये YTM 6% है जो कि साल में दो बार हो रहा है, तो हम लोगों ने क्या किया, 1.03 का स्क्वायर माइनस 1 इंटू 100, तो अगर एनुअल वाला बॉन्ड होगा तो उसकी 6.09 होगी।
और सेमी एनुअल भी इतना ही दे रहा है। सेमी एनुअल कैसे इतना दे रहा है? क्योंकि छह टका तो कोटेड है, डिवाइडेड बाई टू करोगे तो 1.03 का स्क्वायर माइनस वन इंटू हंड्रेड किया। और अगर कोई क्वार्टरली है जिसको हमें कंपेयर करना है तो हम क्या करेंगे, अभी सिक्स परसेंट तो हमारा अगेन एनुअली है, तो सेमी एनुअल कितना होगा 1.03, और क्वार्टर मतलब तो छह महीने के जी तीन महीने, तो इसका भी मुझे क्या करना पड़ेगा, raise to half minus one into hundred, तो वो कोटेड देखना पड़ेगा कि हमारा कितना आएगा। यहाँ से जो आएगा वो कोटेड आ जाएगा फॉर नॉर्मल क्वार्टरली बॉन्ड। तो ये क्या हो जाएगा, सर आपने रेस टू हाफ क्यों किया, क्योंकि छह महीने का रेस टू वन था, बारह महीने का रेस टू टू कर दिया, तो तीन महीने का छह का आधा है तो रेस टू हाफ करना पड़ेगा। तो 1.03, 1.03 y raise to x 0.5 minus one into hundred, तो ये कितना आ रहा है 1.4889। ये हमारा क्वार्टरली का, क्वार्टरली का यील्ड आया है। अब इसको एनुअल टर्म्स में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इंटू फोर कर देना पड़ेगा। तो ये कितना आ जाएगा 5.955, मतलब 5.96 परसेंटेज। चलो इसको रीवेरीफाई करते हैं कि 5.96 अगर कोई क्वार्टरली बॉन्ड का कोटेड यील्ड है तो उसका एनुअल टर्म्स में क्या रिटर्न आएगा। तो हम क्या करेंगे, 5.96 अपॉन 100 इंटू फोर, क्योंकि चार बार कंपाउंड होगा, plus one raise to four minus one into hundred. मतलब ये हमने एनुअल यील्ड निकाला है। एनुअल यील्ड इस बॉन्ड का कितना होना चाहिएगा, 6.09, तभी तो कंपेरेबल है। तो हम करेंगे divided by four divided by hundred plus one y raise to x four minus one into hundred. तो आपका आंसर वापस बैठेगा कितना, 6.09। मतलब ये वाला बॉन्ड ले लो, ये वाला बॉन्ड ले लो, या फिर ऊपर 6% वाला ले लो, तीनों की अगर यील्ड हमारी कोटेड ये वो ली होगी, कौन सी मैं लिख देता हूँ। अगर सेमी एनुअल वाले की बात करें तो सेमी एनुअल की यील्ड, सेमी एनुअल की यील्ड अगर 6% कोटेड है, एनुअल की यील्ड अगर 6.09% कोटेड है और क्वार्टरली की यील्ड 5.96 परसेंट कोटेड है। तो ये तीनों सेम ही बॉन्ड है, क्योंकि इन सब की एनुअल यील्ड जो है वो सेम ही आएगी। तो हमने ये देखा है कि अगर YTM दिया हुआ है, YTM कोटेड अगर हमें कोई एक बॉन्ड का दे रखा है सेमी एनुअल का, तो बाकियों का किस तरीके से निकालना है। This is what we have learned in this part. I hope आपको क्लियर है। तीन चीज देखी हमने वीडियो में, एक सेमी एनुअल, एनुअल और क्वार्टरली। अगर उनकी प्राइस दी हुई है तो YTM कैसे निकालना है, तो जो आई बाई वाई आई सेमी एनुअल है तो इंटू टू कर दो, क्वार्टरली है तो इंटू फोर कर दो YTM कोटेड करने के लिए। फिर YTM दिया हुआ है तो हमें उससे एनुअल यील्ड कैसे निकालनी है, और फिर हमें अगर YTM कोट करके रखा हुआ है तो कंपेरेबल कैसे बनाना है दूसरे बॉन्ड्स जो कि सेमी एनुअल और क्वार्टरली हो। तो जब हमने सेमी एनुअल रखा तो सेमी एनुअल के लिए डिवाइडेड बाय टू करके रेस टू टू किया तो हमारा एनुअल बन गया, और अगर सेमी एनुअल दे रखा है डिवाइडेड बाय टू करके रेस टू हाफ किया तो क्वार्टरली बन गया, फिर उसको इंटू फोर करेंगे तो अगेन हमारा वो बेस आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा एक पार्ट हुआ। आई वुड लाइक कि इसके आप सम और गिने सो दैट आपको थोड़ा और क्लैरिटी आ जाए। ये यील्ड का first part of the video हुआ। ऐसा एक और वीडियो होगा जिसमें हम लोग डिफरेंट डिफरेंट यील्ड को एक्सप्लेन करेंगे, जैसे कि करंट यील्ड क्या होती है, फर्स्ट यील्ड टू कॉल क्या होती है, ऑप्शन एडजस्टेड यील्ड क्या होती है, वो सारी चीजें। सो, वो हम अपकमिंग वीडियो में और देखेंगे। इसके आप सम जरूर गिन ले दोस्तों तीनों के, because this is important from exam point of view.